केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि रांची jamshedpur रोड के निर्माण पर एक किताब लिखी जा सकती है। उन्होंने जो कहा है इसकी वजह भी है, क्योंकि यह सड़क आज पूरे देश के लिए उदाहरण बन गई है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस सड़क का कुछ हिस्सा स्टील से बना है। देश में अब स्टील के कचरे से भी सड़कें बननी शुरू हो गई है। रांची jamshedpur सड़क को बनाने के लिए स्टील के कचरे का इस्तेमाल किया गया है। नितिन गडकरी ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि देश के लिए यह बड़ी उपलब्धि है। स्टील उत्पादन के दौरान निकलने वाले कचरे यानी स्लैग का इस्तेमाल अब सड़कों के निर्माण में किया जा रहा है। रांची jamshedpur के बीच इंटर कॉरिडोर फॉर लेन सड़क तैयार हो गई है। इसमें स्टील उद्योग से निकले कचरे का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर हुआ है। वेस्ट मटेरियल माना जाने वाला स्टील स्लैग स्टील इंडस्ट्री के लिए लंबे समय से मुसीबत बना हुआ था। नितिन गडकरी ने इसे लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट डाला है। उन्होंने कहा है कि रोड निर्माण में स्टील स्लैग के इस्तेमाल से लागत में कमी आती है, सड़क मजबूत बनती है और इसकी थिकनेस भी कम हो जाती है। गडकरी के मुताबिक देश में सड़क निर्माण में अब एग्रीगेट के रूप में स्टील स्लैग का इस्तेमाल किया जा रहा है। सूरत के हजीरा में सिक्स लेन का पायलट प्रोजेक्ट सफल होने के बाद jharkhand में भी इसका सफलतापूर्वक प्रयोग किया गया है। रांची jamshedpur मार्ग में शहर बेड़ा नामक जगह से महुलिया तक 44 किमी की दूरी तक के निर्माण में इसका इस्तेमाल किया गया है। सीएफआईआर के अनुसार स्टील की सड़क ज़्यादा टिकाऊ और मजबूत पाई गई है। यह मानसून के सीजन में होने वाले नुकसान से भी बचाएगी। बताते चले कि देश में स्टील के उत्पादन में तेजी के कारण स्लैग भी बड़े पैमाने पर निकल रहा है। 2030 तक हर साल 30 करोड़ टन स्टील बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इससे हर साल 6 करोड़ टन स्टील स्लैग निकलने का अनुमान है। पिछले 23 मार्च को नितिन गडकरी रांची और jamshedpur आए थे। उन्होंने रांची में नेशनल हाईवे के रांची प्रक्षेत्र की 9,400 करोड़ की 21 सड़क परियोजना का शिलान्यास किया था।